भाईजान चाबियों वाला बोर्ड, कीबोर्ड, एमसीक्यू निकालें नंबर नाइन I S twenty one. अल्लाह आपके भाग लगाए। बाल बच्चे खैरियत से हैं माशाल्लाह। वो कह रहे हैं बाल ही नहीं तो बच्चे कहाँ से। साथ वाले से पूछ लें बाल बच्चे खैरियत से हैं, सब सही जा रहा है माशाल्लाह। पेज नंबर 527 है, बड़ा खूबसूरत सा सफ़ा है, पेज 527। जंक फूड खा के आए हैं या प्रॉपर फूड खा के आए हैं? अच्छा, it is good to live on own money. Moon Limited functional currency is Pak rupees. क्या मतलब है इस बात का? Moon Limited functional currency is Pak rupees. Sale, purchase, material, labour वगैरह ज़्यादा किस में डील हो रहा है? पाकिस्तानी करेंसी में। तो इसलिए फिर हम इसकी जनरल एंट्रीज किस करेंसी में करेंगे? पाक रुपीस में। It bought a property in New York, इसने नए यॉर्क में एक प्रॉपर्टी खरीदी फॉर पाँच मिलियन डॉलर, पाँच मिलियन डॉलर की, ऑन दो जुलाई दो हज़ार उन्नीस। साल ख़त्म होने से कितने महीने पहले? तकरीबन तीन महीने पहले, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तीन महीने पहले इसने न्यूयॉर्क में एक प्रॉपर्टी खरीदी है। आ, बिल्कुल ऐसे बाजू पीछे रखे ना, ऐसे रिलैक्स होकर बैठे, साथ वाले पीछे वाले के उसमें जाए, ऐसे रिलैक्स। अभी तो हम सवाल पढ़ रहे हैं ना, लेकिन हम्बलनेस ज़रूर हो। The twenty five percent amount was paid immediately, पच्चीस फीसद पैसे फ़ौरन दे दिए, and the remaining is to pay on इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। और बकाया पैसे हमारे साल देने हैं या अगले साल? हमारे साल तो नहीं ना माय बबलू, बाकी पैसे अगले साल देने हैं। Moon Limited financial year ends on 30 September each year. Relevant exchange rates are 2 जुलाई 19 का रेट आ रहा है, 30 सितंबर 19 का रेट आ रहा, अगले साल का रेट आ रहा जो हमारे लिए रेलेवेंट है, क्योंकि अगले साल की एंट्रीज ही नहीं मांगी ना। तो अगले साल ये बातें क्यों हो रही हैं, ये क्या जो मुझे बताएं मसला है, फिर इधर टेंटे हो रहे हैं। अच्छा, the property is vacant, property खाली है, जाके बोलोगे तो अपनी आवाज़ ही वापस आएगी। The property is vacant and, uh, भाई ये, ये सा, सारे इधर मैंने कुछ भी नहीं कहना, इधर बैठ जाओ, आज बैठ के देख, ओ आज बैठ के देख मेरे दोस्त, इधर देख क्या होता है तेरे साथ, बैठ इधर। तो हम ये बात कर रहे थे the fair value of the property, मादरत ये लाइन तो रह गई थी। The fair value of the property is 5.1 million dollar on 30 September 2019। The property is vacant, property खाली है और ये कैपिटल एप्रिसिएशन के लिए रखी है और इसकी यूजफुल लाइफ 50 साल है। Moon Limited uses fair value model. Moon Limited कौन सा यूज कर रहा है? रेलिवेंट स्टैंडर्ड पहले ढूंढेंगे फिर फेयर वैल्यू मॉडल की तरफ आएंगे। रेलिवेंट स्टैंडर्ड कौन सा है? लैंड एंड बिल्डिंग है ना, प्रॉपर्टी से मुराद प्लांट एंड मशीनरी तो नहीं है। लेट आने वाले जल्दी पेज 527। तो प्रॉपर्टी क्या है? लैंड एंड बिल्डिंग है। तो लैंड एंड बिल्डिंग अगर कैपिटल एप्रिसिएशन के लिए रखी है तो साथ वाले से हाईलाइटर लेके हम ये हाईलाइट कर लेंगे। यहां से पता चला हमें कौन सा स्टैंडर्ड अप्लाई होना है, I S 40, और उसमें मॉडल कौन सा लगाना है? फेयर वैल्यू मॉडल लगाना है। बैलेंस शीट में प्रॉपर्टी किस वैल्यू पे आएगी? बैलेंस शीट में प्रॉपर्टी किस वैल्यू पे आएगी? ये तो मुझे भी पता है फेयर वैल्यू पे आएगी, मैं पूछ रहा हूँ कितने अमाउंट पे आएगी, किस वैल्यू पे आएगी? 5.1 million dollar multiplied by, dollar के साथ वन लगाओ ना तो मल्टीप्लाई वाला सवाल है, मल्टीप्लाइड बाय 805 पॉइंट, तो कोई टी काउंट बनाना पड़ा, लंबे चौड़े साइंस करनी पड़ी या सीधी सीधी फिगर पता चल गई? चलें, खाने पीने की, लेटने बैठने सोने सब चीजों की इजाजत है पार्ट बी में। साथ वाले के कंधे पे रेस्ट करने की भी इजाजत है if he allows. Okay, एंट्रीज बताएं। यकम जुलाई, दो जुलाई 2009 को क्या एंट्री होगी? दो जुलाई 2009 को investment property debit, cash credit and payable credit. कितने परसेंट पेमेंट हुई है? मैंने एक काम कहा था कर लिया करें। Five million dollar into is equal to and five million dollar into seventy three point seven five. दो जुलाई को बिल्डिंग खरीदी, कितने की खरीदी? पाँच नहीं मिल रहा मुझे, ये ऊपर पड़ा। दो जुलाई 2019 एंट्री बताएं। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी डेबिट और पेएबल क्रेडिट और कैश। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी बताएं कितने की खरीदी? फाइव मिलियन डॉलर ज़रब
One sixty four.
Cash, वो वर्किंग आपने पहले से की हुई है वन पॉइंट टू फाइव वाली, वन पॉइंट जी
Two zero five.
Three point,
Into one sixty four. Six fifteen.
जल्दी करें। इस तरह की एंट्री कल भी की थी जब चारा खरीदा था, कैश थोड़ा सा कैश में गया था, थोड़ा सा पेबल में गया था, हंड्रेड परसेंट वही एंट्री है। कल चारा था, आज ज़मीन और इमारत है। नेक्स्ट,
तीस सितंबर
तीस सितंबर उन्नीस को कौन सी एंट्री करेंगे?
फेयर वैल्यू वाली।
फेयर वैल्यू वाली और, और वर्सेस वाली, क्योंकि वी आर एक्सपोज्ड। जी तीस सितंबर उन्नीस इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी का टी अकाउंट बना लेते हैं। जी कितने का खरीदा है? कैश भी है, पेएबल भी है, इसको इस बेहतर है कि एडिशंस लिख दें। एडिशंस कैरी डाउन तीस सितंबर
Eight zero five point eight.
किस तरह?
Five point one
five point one dollar into
One three eight. Eight zero five point eight.
वो कौन आखिरी वाला नाम क्या था? सुल्ताना। सुल्ताना 820 वाली चीज कितने पे गिर गई?
आठ सौ पाँच।
805 पर।
Fourteen point
14 पॉइंट बोले।
Fair value loss debit debit और
फेयर वैल्यू लॉस डेबिट,
investment property credit.
Fourteen point two.
Payable कितना है?
Three point seven five.
ईयर एंड का रेट लगाएं या अगले साल का रेट लगाएं?
Year end.
ईयर एंड पे खड़े होकर अगले साल का रेट तो नहीं पता हमें। 150
Eight. Five point five.
Five nine two point five.
वर्सेस वो तो पता है, प-, पड़ा हुआ है ऊपर 615। जी बताएं आप
Payable debit हो जाएगा।
कितना,
Twenty two point five.
Twenty two point five.
आवाज लगाएं। सुल्ताना 615 वाले को 592 देने। सुल्ताना, ताना, सुल्ताना बोलो 615 वाले को 592 देने। सरताज खुशियां ही खुशियां। एक्सचेंज गेन क्रेडिट।
और पेएबल
भाई आप ब्लू शर्ट में खड़े हो जाए, आप खड़े हो जाए, आप खड़े हो जाए। कैलकुलेटर पकड़ें, 820 को डिप्रिशिएट करें। आ, लाइफ कितने साल है? 50 साल। कैलकुलेटर पकड़ें, 820 को बैठ के 50 से डिवाइड करें, बैठ के जवाब बताएं।
16.4.
16.4। आप खड़े हो जाए वाइट शर्ट जी, कैलकुलेटर पकड़ें और कैलकुलेटर पकड़कर 820 को 50 से डिवाइड करें ज़रा। हाँ, डेप्रिशिएट नहीं होगा, बैठ जाओ, किसी को याद रहेगा ना, इसको पूरी ज़िंदगी याद रहेगा। तो भाई डेप्रिशिएट नहीं होगा क्योंकि कौन सा मॉडल यूज हो रहा है? Fair value. हाँ, ये तो हाँ बन गया है। हाँ, हाँ, दो एच है। हाँ, इसको इग्नोर कर दें। बड़े आए। चलें जी, सवाल की रिक्वायरमेंट पढ़ के मुझे जवाब दे दें आज। आज आपकी तरफ से जवाब मिल जाना चाहिए मुझे, जल्दी दें जवाब।
Eight zero five point eight.
Uh, what is the total charge? Charge means gam, credit means khushi. What is the total gam slash khushi net?
Eight point three.
असल में पी एंड एल में जाएगा ना तो चार्ज से मुराद फिर गम है, क्रेडिट से मुराद फिर खुशी। क्रेडिट इनकम के लिए लफ्ज यूज होता है ना। What is the gam slash khushi overall in P and L in respect of above for the year ended 30 सितंबर 2000?
Eight point eight point
पहली दफा सुल्ताना को बुलाया था तो गम के लिए बुलाया था, दूसरी दफा सुल्ताना को बुलाया तो खुशी के लिए बुलाया। इन द एंड सुल्ताना की बातें खुल गई नहीं, खिल गई। <laughs> अच्छा, एक भाई किताब पढ़े थे, बकरियां चराया करते थे, वो उन्होंने भाई ने पढ़ दिया बकरियां चुराया करते थे। अच्छा, तो बाईस इशारिया पाँच एक किताब में लिखा हुआ था कि कलमे का जिक्र जो है इतनी दफ़ा करना चाहिए, लेकिन जो सूफिया हैं, जो जिनका बहुत ज़्यादा वो ज़्यादा अल्लाह से ताल्लुक़ डेवलप, उनको ज़रा ये इसका ज़्यादा एहतमाम करना चाहिए। तो उन्होंने पढ़ते हुए कर दिया सोफिया को जो है ना ये करना चाहिए और बाकी लोगों। अच्छा, तो भाई लड़की को नहीं लकड़ी लिख देते थे बचपन में। अब बाईस इशारिया पाँच का क्या है? खुशी, और चौदह इशारिया दो का गम।
Eight point three.
क्रेडिट। तो ये एमसीक्यू नंबर नाइन है। लेट आने वाली तस्वीर खींच लें और इसको जो है वो घर जाके नोट कर लीजिएगा और वीडियो यूट्यूब के डिस्कशन अटेंड कर लीजिएगा। ये आप लोगों को नज़र आ रहा है? ये चौथी लाइन में एक बंदा फील आ रहे नजर? ये चौथी लाइन में इसके साथ जो बैठा हुआ है ये एक लेटा भी हुआ है इधर, नहीं नजर आ रहा तुम्हें? यार इसको बंद कर दो यार, ये तो डराने वाली चीजें हैं। ओके ठीक है जी, आपके साथ वाले का इंतज़ार हो रहा था, अब वो तशरीफ़ ले आए हैं, इसलिए पास पेपर का क्वेश्चन नंबर नाइन निकाल लें। और इससे पहले अगर आप मेरी बात को मजाक में लेते थे तो वो अब आपकी मर्ज़ी है, लेकिन आज मेरी बात को ज़रा सीरियसली लें, बिल्कुल प्यार से सॉफ्ट तरीके से ना साथ वाले को थोड़ा सा साइड पे कर दें। अब आपने टेंटिव रहना है, दोनों कोनियों से ना उसको ज़रा थोड़ा सा परा परा कर दें कि यार प्लीज़ अब मैं, अब मुझे ना डिस्टर्ब करना। अगले आधे घंटे अगर तुमने मलंग को छेड़ा ना। Question number nine, question number nine, चलें जी स्टार्ट। जी बिल्कुल, वन थर्टी, वन फोर्टी नाइन बिल्कुल। वर्किंग जीरो करेंगे जब कोई फिगर्स मिसिंग होंगी, और वर्किंग जीरो में कौन सा रेट यूज करना है? इम्प्लिसिट। फिर जब वर्किंग वन टू की तरफ आएंगे तो वो जो एक डायग्राम है जिसमें ऐसे तीन बने हुए हैं, तो वो देख के डिसाइड करेंगे कौन सा रेट यूज करना है। Square limited is a dealer of electronic, तो बता दीजिए किसका सवाल है? डीलर लेसर वालों से जरा पूछें कि कहां से इनको पता चला ये लेसर है। मुझे तो अभी तक पता चला डीलर तो टीचर से भी आगे जा रहा है, और इसका मतलब है तुझे फुल स्टॉप का मतलब नहीं पता, मुकम्मल रुक जाएं। तो ये कौन है? डीलर। डीलर मींस लोगों से चीजें खरीद के आगे बेचता है या खुद बना के बेचता है? खरीद के कैश सेल करता है। अभी तक तो मुझे यही समझ आ रही है, खरीद के कैश सेल करता है। एसएल ने खरीदे refrigerator of a particular model from a किसी मैन्युफैक्चरर से खरीदे at a discount of 15% on retail price of 3 lakh per unit. Retail price का क्या मतलब है? कस्टमर को कितने का बेचना है? तीन लाख का। एक्सेलेंट। कस्टमर को कितने का बेचना है? तीन लाख का। बेटा कहां से आ रहे हो? पंजाब यूनिवर्सिटी गए थे गुड़ वाले चावल खाने?
फिर हाँ मिलते हैं सर, सुनाए। अब तू चला जा क्लास में उधर ही। जी मोहतरम, आज नहीं मिलने। हाँ मोहतरम, कहाँ से खाना खाने गए थे? बादशाही मस्जिद से? भाईजान, भाईजान, भाईजान इधर कहाँ से खाना खा के आ रहे हैं? कहाँ से खाना खा के आए हैं? क्या खाया? अच्छा चलो जो भी खाया है। अच्छा अब अटेंटिव हो जाओ, सवाल नया शुरू हुआ। Square limited is a dealer of electronic items. आप दोनों के लिए इधर, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, आप दोनों के लिए। स्क्वायर लिमिटेड डीलर है, ये रेफ्रिजरेटर खरीदा है पर्टिकुलर मॉडल के from a manufacturer at a discount of 15% on retail price of 3 lakh per unit. मुझे बताइए ये डीलर मैन्युफैक्चरर से क्यों प्राइस सेट करवाता है? असल में डीलर का काम प्राइस सेट करना नहीं होता, मैन्युफैक्चरर चीज बना रहा है वही अपनी प्राइस बताता है, वो तो डीलर के जरिए बिकवा रहा है ना। तो रिटेल प्राइस यानी जो बंदा पैसे लेके आएगा उसे कितने का बेचेंगे, लेकिन 3 लाख का तो डीलर ने बेचना है, आगे डीलर को सस्ता देंगे तो वो कोई प्रॉफिट कमा सकेगा ना। तो मैन्युफैक्चरर से लड़ लड़ के क्या बात तय हुई है कि तुम हमें 15% क्या दे दिया करना, डिस्काउंट दे दिया करना। मैन्युफैक्चरर मान गया तो हम 3 लाख माइनस 15% करके ये खरीदेंगे मैन्युफैक्चरर से, और जो बंदा पैसे लेके आएगा उसे 3 लाख का बेच देंगे। ऑन यकम जनवरी डीलर ने भी आगे बेच दिए। ऊपर तो लिखा था डीलर खरीद रहे, अब लिखा हुआ डीलर आगे बेच रहे। To cube at O on retail price पे बेच रहे, लेकिन क्या डाल के, लीज, लीज में, लीज के तहत बेच रहे या नॉर्मल तरीके से बेच रहे। तो अब पता चल गया कि सवाल किसका है, अब जाके पता चला कि सवाल डीलर लेसर का है। इसने कितने रेफ्रिजरेटर बेचे हैं क्यूब होटल को? 12। बस रुक जाएं, यहां पे खड़े होके कॉस्ट और फेयर वैल्यू जी, कितने का बेचने, कितने रुपीज इन थाउजेंड, क्लियर? अच्छा जी, अब आपकी क्या राय है कि मैं कॉस्ट निकालने के लिए जो डिस्काउंट कैलकुलेट करूं, ये वाला भी बंद कर दो भाई, इसके अंदर भी कोई बटन होता है कहीं, खोलना पड़ेगा। कहाँ है आप? राइट साइड, ये नहीं, नीचे, ये, हाँ पेज से खोलना पड़ेगा। हाँ, यार आ जाओ ना, ले आओ जल्दी उतनी देर में। अच्छा, अब मैं तीन लाख माइनस पंद्रह परसेंट ऑफ तीन लाख करके जरब दे दूं बारह से या छत्तीस सौ में से उसका पंद्रह परसेंट माइनस कर दूं तो भी चल जाएगा। पर यूनिट नहीं, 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 टोटल से खेल लें आप, आपकी मर्जी है। पर यूनिट से खेल लें तो बारह से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, टोटल से खेल लें तो बारह से मल्टीप्लाई ना कीजिएगा। क्या पसंद करेंगे आप? टोटल से। तो अब इस फिगर को यहां यूज करें और छत्तीस सौ माइनस पंद्रह परसेंट ऑफ रिटेल प्राइस पर कितना डिस्काउंट उससे मांगा? पंद्रह परसेंट। जवाब
Three zero
three zero six zero. Note करें। आज सुबह आप लोगों के साथ भी वही हुआ जो मेरे साथ हुआ। ब्लैक कैट रास्ता नहीं, आम, तो अजीब सी बात है ना। घर वालों ने आपसे पूछा होगा निकलते हुए कि अब ये रोजाना ही हर हफ्ते ये काम हुआ करेगा, क्लास लेट होने वाला। ये मेरे साथ तो हुआ, आप लोगों में से किस किस के साथ हुआ? ठीक है, इंशाल्लाह होता रहना चाहिए। आगे चलें। ऑन यकम जनवरी दो हज़ार अठारह साल के पहले दिन एसएल ने बेचे हैं बारह refrigerator to Cube Hotel at a retail price on lease. तो क्यूब होटल लेसी है। The rate of the interest छुपा हुआ in the lease was ten percent per annum. The payment is to be made in three equal annual installments payable in advance. The residual value is nil. The market rate of interest rate is per annum. Obviously जब हम सवाल शुरू करेंगे तो जीआई निकालने लगेंगे तो डाउन पेमेंट जीरो होगी, हम ये तस्लीम कर लेंगे। जीआरवी जीरो है, हम तस्लीम कर लेंगे। यूजीआरवी सवाल कह रहा है जीरो है, हम तस्लीम कर लेंगे, लेकिन रेंटल जीरो तस्लीम नहीं करेंगे। तो इसलिए जहन में खुद ही सवाल आएगा कि वर्किंग वन से पहले मुझे कौन सी वर्किंग करनी चाहिए थी? वर्किंग जीरो। तो कोई नहीं, आप इसे वर्किंग थ्री के नाम से पेपर में कर लें, नो प्रॉब्लम। वर्किंग टू की जगह छोड़ दें, वर्किंग थ्री के नाम से कर लें। मैं वर्किंग जीरो के नाम से कर रहा हूँ। वर्किंग जीरो का मतलब ये है कि इस वर्किंग से पहले ये वर्किंग करनी है। अब उनको होना छोड़ दें, उन वर्किंग्स को छोड़ें।
Fair value plus IDC of lessor is equal to PV of LP, अभी रेड मार्कर की इधर कोई जरूरत नहीं, plus PV of UGR. Fair value वो सामने पड़ी हुई है भाईजान, वो सामने फेयर वैल्यू छत्तीस सौ, IDC of lessor zero, PV of LP X into
Plus X.
advance में है, कितने कराए हैं? एक्स प्लस एक्स। इस फॉर्मूले में हमेशा कौन सा रेट यूज करना है? वर्किंग जीरो में हमेशा implicit rate one minus one point
One zero.
Raise to power minus divided by x is equal to
One three one
x is equal to Jin
one three one
one three one three one six को आप भाई आप वन थ्री वन सिक्स को बारह से मल्टीप्लाई करो ताकि मुझे बारह रेफ्रिजरेटर्स का रेंटल मिल जाए। जी क्या जवाब आ रहा है? वन थ्री वन सिक्स जरा बारह।
बारह का ही है, बारह का ही है, बारह का ही है, बारह का
ये दीवानों को बताएं कि तुम्हें तो जिस तरफ लगाया जाएगा तुम तो लग जाओगे, तुम्हारा तो कोई पता नहीं। दीवाने अकल लगाने, अकल लगा लिया करो। ये छत्तीस सौ फेयर वैल्यू ऑलरेडी बारह की है, तो जब ये फेयर वैल्यू बारह की है तो फिर रेंटल भी बारह का निकलेगा। ऐसे करें उसे, बड़े अच्छे एक्सप्रेशन आपने दिए थे। आओ इधर कैमरे की तरफ। अच्छा ओके, अब वर्किंग जीरो को भूल जाएं, वर्किंग जीरो का कोई फायदा नहीं, नोट कर लें पहले। भूल जाएंगे मतलब ये नहीं कि करनी नहीं, करनी है का मतलब ये नहीं कि यही करते रहना है, आगे भी चलना है। तू इधर उधर की ना बात कर, तू बता तेरा संडे और मंडे का क्या प्लान है। ट्यूसडे को तो इंशाल्लाह हमारी बात होगी भी है ना, मुलाकात होगी।
उसमें लिखा हुआ छुट्टी है।
नहीं नहीं, मैंने तो आपसे बात कर ली हुई है, वो तो हमारी आपस की बात है ना, वो तो नहीं सबको बतानी होती। क्लियरली बता दिया ना मैंने आपको। यस, हाथ खड़ा करें, इट वाज क्लियरली कम्युनिकेटेड। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह।
कि हमारी क्लास होगी इंशाल्लाह ट्यूसडे को। अच्छा जी, प्लीज़ मेरा आपका मजाक नहीं है, मैंने तो कभी अपने साथ ही मजाक किया। अच्छा जी, अब मुझे ये बताएं कि रेंटल कितने निकल आए? 1316 ऑफ 13। जब ये 1316 सवाल में डाल दिया तो वर्किंग जीरो का कोई फायदा नहीं, ना वर्किंग जीरो से कोई फिगर वर्किंग 1 2 में यूज करनी है सिवाय इसके। असल में कोई रेट रूट लगा होता है, कोई एन आई शैन आई निकली होती है बच्चे, वो उठा के कुछ नहीं, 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 बस इन चक्करों में नहीं पड़ना आप लोगों ने, बस खत्म। वर्किंग जीरो फारा, वर्किंग जीरो करके ये आ गया। अब हमारा सवाल माशाल्लाह सवाल को गले मिले, मुबारक हो मुबारक हो, तुम मुकम्मल हो गए। अब ये मुकम्मल हो गया, अब जी आई और एन आई की तरफ मूव करें। G I N I L P plus <laughs> U G R. अच्छा जी, बोले एल पी,
One
वो बोल रहा है L P 1316 into 3
three nine four eight
plus गरम अंडे
three nine four eight
N I N I N I.
one minus
अब इधर जो रेट यूज करना है, हाँ क्या है? <laughs> वैसे ही, वैसे ही उसे पूछ रहा था क्या है, उन्होंने बोल दिया तो फिर हमने चुप कर जाना है। बोल क्या है? <laughs> ये तो वेडनेसडे को पता चलेगा क्या क्या है। ये वो मंडे वाला आपका और आपके घर वालों का मामला है, उसमें मैं नहीं इंटरफेयर करूंगा। वो आपके घर वाले आपको पढ़ाने में कामयाब हुए हैं, बिठा के मोबाइल लेके, वो, वो उनका अपना मसला है, इसमें हम नहीं इंटरफेयर कर सकते। क्या देखने जा रहे थे हम? शेड्यूल, शेड्यूल वो जो डायग्राम है, सवाल किसका है? फाइनेंस लीज है, dealer lessor manufacturer, dealer lessor का सवाल है। Higher of and market rate. हाँ जी, हायर दोनों में से
One four eight.
One minus one point Raise to power minus divided by
One four. Point one four. Three four eight three.
Catch it caught,
Three four eight.
वापस कैच कराओ, कैच इट। <laughs> यकम जनवरी 2018। Why are you khanging? It's not the time to khang. It's time for first journal entry. N I, N I.
Three four eight.
ये आ गया। ये वाला बुलाना है, ये नहीं बुलाना है। ये और ये एक है, लेकिन ये ये हो रहा है, ये हो रहा है। ये पीवी ऑफ एलपी है, ये एन आई है, क्योंकि ये नहीं है। और अगर ये होता तो ये कुछ और होता और ये कुछ, क्योंकि ये नहीं है इसलिए ये भी ये है और ये भी ये है। लेकिन मैं इस वाले ये को बुला रहा हूं, इस वाले को एन आई
N I cost minus
cost
Minus P V
P V R P G R
minus P V
Sale
lower. कोई ज्यादा से सवाल होमवर्क में बताइएगा, मैं आपको दूंगा आज इंशाल्लाह। ज्यादा से सवाल।
Three zero six.
आज शाम को तो ना मैं ऐसा कर लूँगा, जितने लीज के सर ने सवाल पास पेपर के कराए ना आज वो कर लूँगा। कल फिर इंशाल्लाह सुबह सुबह ना I S forty one से शुरू करूँगा। पहले I S forty one करूँगा दोपहर तक, फिर दोपहर के बाद I S thirty eight कर लूँगा इंशाल्लाह।
बाकी रहेगा।
फिर उसके बाद रिजल्ट चल देख के फिर I S twenty one, और फिर इंशाल्लाह सोमवार को दोपहर से लेकर रात तक जो सारा किया हुआ है वो एक दफ़ा रिवाइज़ कर लूँगा।
सही है।
तुम्हें क्या क्या इसमें इसमें क्या ऐसी बात है? नहीं आप पॉसिबल नहीं, पॉसिबल है, इसमें क्या मसला है? दो दिन में तो बंदा लुट मचा देता है। सीरियसली लोग दो दिन में लोग दुबई से होके आ जाते हैं, आप लोग ये नहीं कर सकते, चांद से होके आ जाते हैं लोग। एक्सेलेंट, एक जनवरी अठारह, शुक्र है कोई बोला है।
Cash debit lease one three one six
अगर इसमें आईडीसी होती तो वो सेलिंग एक्सपेंस में जाती।
इकतीस बारह अठारह। Interest receivable debit. Interest income credit. Three zero three.
Three four eight three
Into fourteen.
इस तरह तो हमने क्लास में कभी भी नहीं किया, इस तरह तो हमने क्लास में कभी भी नहीं किया। अमोर्टाइजेशन शेड्यूल बना के करते हैं, लेकिन इस तरह अगर कभी हुआ हो ज़िंदगी में तो आपने देख के परेशान होना है, ये एक ही हो गया है। तो ज़ाहिर बात है एन आई से आपको पता शुरू करते हैं, और एन आई में से पहली पेमेंट पे इंटरेस्ट नहीं होता, उसको पूरा माइनस करते हैं और फिर वो करते हैं। लेकिन छोड़ें परे, कौवा चला हंस की चाल, अपनी चाल पे वापस आए। एन आई
Three four eight three.
नीचे आना, एन आई नहीं तो नीचे आ गया तो मर गया। अब
एक एक अठारह अठारह एक एक अठारह एक one three one six one three one
एक एक यार तुझे समझाया था आ जाया कर सवाल में, वर्किंग जीरो तेरी वजह से करनी पड़ी, आइंदा ऐसा ना करी, प्यार से मारा है।
एक एक one three one six
orange shirt calculator पकड़े, थ्री फोर एट थ्री, जल्दी इंटू फोर्टीन परसेंट करें। मैन अच्छा जी,
Two one six seven. Three zero three.
One zero one three.
Zero one three one three one six
क्या करना है इसका फिर, क्या करना है इसका फिर, क्या करना है इसका फिर?
double one five four.
To balance sheet.
बैलेंस शीट में तो मांगा क्या है? एंट्रीज, तो क्यों निकलवा रहे हैं?
यही बना देंगे बरकत के
Three zero three.
ये स्क्वायर लिमिटेड का सवाल है आपके टेंट में, इंशाल्लाह क्यूब लिमिटेड का आएगा, फिर रोम्बस लिमिटेड का आएगा। जल्दी करें, पूरा टॉपिक समझ आता ना, एक सिटिंग में पास पेपर कर लें तो। पता नहीं, मुझे तो अच्छी तरह याद है चार पाँच घंटे में बैठ के हम पास पेपर सारे कर लिया करते थे जो एक चैप्टर के होते थे। बस टाइम ढूंढ रहे होते थे, किसी ने टाइम मिले बस फिर छिक के रखो काम को। इधर ले आओ चाहे मेरा, ये तो इंशाल्लाह मेरा, ये तो बहुत पुराना सोलह नंबर का आता था ना, अब तो छोटा सा सवाल है ये। ये तो मेरा इंशाल्लाह पंद्रह मिनट में हो जाएगा, पंद्रह मिनट में ये भी कर लूँगा, आधा घंटा, तो पंद्रह मिनट में ये भी कर लूँगा, पैंतालीस मिनट, पंद्रह मिनट में ये कर लूँगा, पैंतालीस मिनट जमा, हाँ दस हो जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा ये वो ट्रैक्टर वाला सवाल है, ये दस मिनट में आप हो जाना, वो पहली दफ़ा टाइम लगा था, एक घंटा दस मिनट हो गए। अच्छा अच्छा ये, ये पंद्रह मिनट में इंशाल्लाह। ये तो आज की है, ये, ये सात नंबर का सवाल है, दस मिनट में इंशाल्लाह ये हो जाना है। रशीद टोटल कर रहे हैं, चल लग रहा है फिर तो। ये इंशाल्लाह बीस मिनट में, बीस पच्चीस मिनट में होगा, ये ज़रा टाइम लेगा तो। अच्छा अच्छा ये हाँ ये भी हो जाएगा इंशाल्लाह थोड़ी देर में। अच्छा इसमें आपको ये करवाया हुआ है, एल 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 करवाया हुआ है, तो ये हो जाएगा। अच्छा अच्छा ये भी दस मिनट में हो जाएगा, ये बीस मिनट में हो जाएगा।
तो इसमें तो वैसे ही पार्ट वन कराया था, दस मिनट ला लो। ये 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 भी इंशाल्लाह पंद्रह मिनट में हो जाएगा। ये टेस्ट में किया था, सर ने डिस्कस कर लिया, छोड़ो इसको, पढ़ लेते हैं एक दफ़ा। ये तो अभी कल ही होमवर्क में किया है, तो ये तो अभी कर नहीं सकते, पता नहीं इसमें टैक्स रेट है शायद इसीलिए नहीं सर ने करवाया होगा, पता नहीं क्या वजह, अल्लाह जानते हैं, सर जाने, हमें क्या पता। चलो छोड़ो पर मैं अभी ऐसे पंगा क्यों लूँ।
तीन घंटे दस
तो तीन घंटे, तीन घंटे दस मिनट में सारे पास पेपर लीज के। ओ what a great package it is. Who will spare 3 or 10 minutes of, uh, his her life? Who will spare? Who will spare? Register में चेक करूंगा, रजिस्टर चेक करूंगा ट्यूसडे को, शुरू से लेके यहाँ तक ये सारे सवाल हुए होंगे सिटिंग के अंदर। सवाल करने से पहले ना पता लेसी, ना पता लेसर, ना ये ना वो, ना ये ना वो, मजा ही आ जाएगा फिर तो। Well, that's nice guys, what a beautiful plan of today. Uh, class में आने से पहले आपके कुछ और प्लान्स थे आज के, और इधर बैठ के प्लान्स बदलते जा रहे हैं। ये तो अभी हमने किसका प्लान डिस्कस किया है आज का, कल और परसों का प्लान इंशाल्लाह स्टे ट्यून्ड। ओके, वैसे ये छोड़ो यार इनको, ये लोग तो ऐसे मजाक करते हैं। मेरे लिए तो प्रैक्टिकल है, साढ़े सात बजे नमाज़ पढ़ के फारिग हो जाऊँगा, साढ़े दस बजे तक हो जाएगा इंशाल्लाह, कोई मसला नहीं, हो जाएगा, मैं कर लूँगा इंशाल्लाह, कोई मसला नहीं इंशाल्लाह। देखो फिर ऐसे लीज ज़बर यार ज़बर, जैसे कल आई क्या में पेपर है ना, ऐसे तैयारी करूँगा मैं तो इस दफ़ा। यस। अच्छा जी आप लोग इधर आ जाएं, ये मैं ऑनलाइन वालों से बातें कर रहा था। तो
ये मंगल की डेट
साथ वाले को ज़रा पकड़ें।
गम।
<laughs> You are very cute guy. Question number अठारह में आ जाए, पास पेपर। कितने कह रहे थे मरिंडा दिखाई जा रही थी और फिर ये बकरे के कान खोले जा रहे थे, कितने लोगों को फील हो रहा था मेरा टाइम ज़ाया हो रहा है, मैं तो पढ़ने के लिए आया हूँ, चलें अब आगे। होते हैं ऐसे लोग क्लास में, होते हैं। कोई हाथ खड़ा करे? अच्छा कोई नहीं था। Sona limited, Sona gold is a dealer of specialised engine. यार ये ऐसा नहीं है कि ये एसेट स्पेशल नेचर का है, ये कोई ऐसी बात नहीं है। स्पेशलाइज्ड इंजन मींस किसी की रिक्वायरमेंट कुछ होगा, स्पेशलाइज स्पेशल नेचर का कोई एसेट हो तो वो खुद बताएगा हमें कि asset is of such a special nature कि उससे ऐसा एसेट ही नहीं है हमारे पास। तो is a dealer of specialised engines, GL acquires each engine from a manufacturer. वो मैन्युफैक्चरर से लेता है engine at a cost of 58, 58 का लेता है और 71 मिलियन का आगे बेचता है। किस पर? अगर कोई अमीर बंदा आ जाए तो वो कैश पे ले लेते हैं। Estimated economic life of an engine is, engine की लाइफ कितने साल है? पांच साल। ऑन यकम जनवरी 2022 Lead limited leased an engine from GL. कोई कंपनी है लीड, उसने जीएल से इंजन लीज पे लिया चार साल के लिए। द पहली इंस्टॉलमेंट ऑफ 16 मिलियन वाज पेड ऑन पहला दिन and all subsequent installments are payable on यकम January subject to increase of 2 million in each year. LL incurred lawyer fees of 4 million. LL ने कितनी लॉयर फीस इनकर की है? जिसमें से जीएल ने डेढ़ मिलियन दे दी, जिसमें से जीएल ने, यार इसका ये मतलब होगा कि आप आईडीसी ना लेसी के लिए लेंगे, जल्दी बोलें ढाई, और आईडीसी लेसर के लिए लेंगे, बस ये मतलब होगा और कोई मतलब नहीं इस बात का। GL estimate that residual value of the engine at the end of lease is five, sorry मादरत, LL incurred IDC of 4 million, जिसमें से जीएल ने उसको रीइंबर्स कर दी। अच्छा लेसी ने पहले अपने लॉयर को कितने दिए? लेसी ने दिए, लेसी ने दिए 4 मिलियन। लेसी ने जब अपने लॉयर को 4 मिलियन दिए तो लेसी ने जाके लेसर के दस के रोला रोला डाला, मैं हमेशा लॉयर अरेंज कराता हूं, तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम भी कभी लॉयर अरेंज करा दिया करो। हे, हो, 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 फिर लेसर ने कहा चलो यार मामला खत्म करो, 15 लाख रुपए मेरी तरफ से डाल लो। अब लेसी की जेब से कितना पैसा गया नेट?
Two point five.
ढाई, और लेसर की जेब से डेढ़। आंखों की अलाइनमेंट इधर रखें, सी इधर हो रहा है।
जीएल का अंदाज़ा है। अच्छा, लेसर के एंगल से ना डिस्कशन ज़रा सुन ले क्या होती थी। लेसर नौ बजे सोचता था, सोचता नहीं था, लेसर नौ बजे गारंटी कराता था लेसी से और दस बजे सोचता था कि रेजिडुअल वैल्यू कितनी होगी। अच्छा अब आए, लेसर ने सोचा है कि रेजिडुअल वैल्यू एंड पे होगी पांच मिलियन। ये क्या है, कौन सी वाली जिया, ये, ये कौन सी वाली रेजिडुअल वैल्यू है? टोटल रेजिडुअल वैल्यू जो उसने दस बजे अंदाजा लगाई है, टोटल है पांच। However, LL has guaranteed an additional amount of 3 at end of LL ने एडिशनल अमाउंट डाल के गारंटी दी है। यहां से पता चला उसने एडिशनल अमाउंट डाल के गारंटी दी है, तो टोटल गारंटी उसने कितने की दी है? आठ की। अब ऐसा पॉसिबल है कि वो दस बजे सोचे कि रेसिडुअल वैल्यू पांच है और उसमें से गारंटी उसको मिल, अंग्रेजी ऐसे लिखी हुई ना, एन एडिशनल अमाउंट, गारंटी उसको मिल जाए, तो मैंने कहा था यूजीआरवी को बैलेंसिंग निकाल लीजिएगा जीरो। ये किसके एंगल से डिस्कशन हो रही है, नोट करें। आगे आ जाओ ना भाई, अगर नजर आने में मसला हो रहा है। अच्छा, ये मुझे फील हो रहा है जिस तरह हम चल रहे हैं ना, तो इंशाल्लाह आज हम तकरीबन साढ़े चार बजे तक फारिग हो जाएंगे। सॉरी, अच्छा अच्छा, इस तरह की बातें बड़ी याद होती हैं, वो बात याद नहीं थी, मैंने ट्यूसडे को बुलाया हुआ है, और ये वाली बातें याद होती हैं। नहीं, कितने अच्छे हैं बच्चे हमारे। However, LL has guaranteed an additional amount of three million. Market rate of interest is 15% per annum. As an incentive to LL for entering into lease, market का रेट 10% है, लेकिन उसने implicit rate 10% charge कर दिया, which is known to, ये किसको पता है? लेसी को पता है। ये किसको पता है? लेसी को पता है। LL is obliged to incur a decommissioning cost of 9 million at end of lease term. ये जिम्मेदारी किसकी है? लेसी की, कि लेसी ने मजदूरों को 9 मिलियन देने एंड पे डी इंस्टॉल करने के लिए। Discount rate of 12% may be assumed wherever required but not given. जहां कहीं आपको रेट चाहिए हुआ तो वहां 12% यूज कर लेना, अगर गिवन ना हुआ तो जरा देख लेते हैं वो टेबल में अपने, अगर कोई गिवन वाली चीज ना हुई तो फिर आप इंशाल्लाह यूज कर लेंगे। अच्छा भाई, सवाल में कोई चीज मिसिंग नहीं, रेंटल वगैरह सब अवेलेबल है।
लेसर के एंगल से मुझे बताएं कि लेसर के एंगल से ये नाइन मिलियन इंपॉर्टेंट है जो डीकमीशनिंग कॉस्ट है, या ये लेसी के एंगल से इंपॉर्टेंट होगी? लेसी के एंगल से। इसके अलावा जो लेसर के सवाल में आईडीसी नजर आ रही है डेढ़ मिलियन की, वो ऊपर आईडीसी नजर आ रही है डेढ़ मिलियन की, क्या इस आईडीसी को आप वर्किंग वन में लेके जाएंगे या बारह बार जनरल एंट्रीज में? बारह बार जनरल एंट्रीज में लेके जाएंगे। और अगली बात मुझे ये बताएं कि सवाल के अंदर जो है वो रेट डीलर का सवाल है, रेट कौन सा यूज करना है? इम्प्लिसिट रेट और मार्केट रेट में से कौन सा? तो पंद्रह परसेंट और दस परसेंट में से हायर कौन सा है? पंद्रह परसेंट। जी, working zero, no need, cost बोले, फेयर वैल्यू, डिस्काउंट निकालें कितना दिया है, कोई ज़रूरत नहीं। अगर डिस्काउंट निकालना होता तो फिर तेरह रुपये बन रहे हैं ना मेरे ख्याल से, तेरह रुपये, तेरह को सेवेंटी वन से डिवाइड करके देख लेते कितना डिस्काउंट दिया है। ऐसे ही नहीं करते। तेरह पता कैसे आया तेरह?
Seventy one minus
तेरह को अगर सेवेंटी वन से डिवाइड करके देखें तो आपको डिस्काउंट पता चल जाता। एग्जैक्ट एटीन आ रहा है,
eighteen point three
eighteen point,
Three zero nine.
तो ये अजीब सी कोई परसेंटेज निकल आई, लेकिन उसने परसेंटेज दी इस सवाल में या पिछले सवाल में डिस्काउंट की परसेंटेज दी थी। ये मैं कोई डिस्काउंट रेट वाली परसेंटेज निकाल रहा हूं या मैन्युफैक्चरर और डीलर वाली डील निकाल रहा हूं? मैन्युफैक्चरर डीलर वाली डील याद है ना, चिंगची उसके अपने नहीं होते थे, वो बाजार से खरीदता था। तो इसी तरह ये कोई चीज़ है जो डीलर मशीन है बाजार से खरीद रहा है, ये डीलर है, ये मशीनें बनाने का कारोबार नहीं करता। तो मैन्युफैक्चरर की क्या ख्वाहिश है बाजार में कितने की बिके, तो ये मैन्युफैक्चरर से कितने की खरीद रहे हैं। समझ आ रही है ये बातें? जी आई। अच्छा, ये ना पांच हमने सिनेरियोज किए थे, ये उसमें सिनेरियो नंबर फाइव था। पांच जो हमने सिनेरियोज किए थे एक दफ़ा, उसमें सिनेरियो नंबर फाइव था कि गारंटी कर दी थी टेन की उसने, और हमारा अंदाज़ा था सेवन है, तो सेवन की आरवी में दस की जी आरवी पड़ी हुई थी। तो ये सिनेरियो फाइव टाइप था जो पेज फिफ्टी फाइव पे हमने किया था, क्योंकि हमारे सवाल में भी पाँच की आरवी आ रही है और उसमें आठ की क्या पड़ी हुई है, इसलिए यूजीआरवी हमने क्या ले ली है, रेंटल जमा
Plus eighteen plus twelve.
Twenty twenty
ट्वेंटी के बढ़ रहे हैं,
आना बीस यस सर Twenty बाईस Plus eight
Yes, sir. Plus eight.
एट के है
G R V
और यू जी आर वी।
Zero.
Zero eighty
अच्छा, रेंटल एडवांस में है, एरियर में है?
Advance
एडवांस में है। तो अगर रेंटल एडवांस में है, ये एस आर वी नहीं लिखा हुआ, ये फाइव लिखा हुआ है। अगर रेंटल एडवांस में है, इसको डिस्काउंट नहीं करेंगे। ये टोटल, टोटल क्या करना होता है जी आई का? अनअर्न्ड इंटरेस्ट निकालने के लिए हेल्प होगा।
तीन
वैसे मुझे लग रहा है टाइम ज़ाया करा रहे हैं, ये तो आसान सा सवाल था, ये तो अब हो भी गया था, पता नहीं क्यों मेरा टाइम ज़ाया करा रहे हैं। मैंने तीन घंटे दस मिनट घर जाके पढ़ना भी है आज, उसके लिए भी मैंने टाइम निकालना है। सोलह,
Plus eighteen into one point one five minus one plus twenty into one point one five minus
प्लस अठारह into one point one five raise to point minus one plus twenty one point one five raise to point minus two plus twenty into one point one
यार ये तो सिंपल होता है ना वो, जी are we, you ji are we और परचेज ऑप्शन, ये तो लीज के एंड पे होती है।
Raise to point minus two
plus
sixty five point eight one
sixty five point
eight one
Eight one.
eight one. अच्छा यार, ये पिछले सवाल में भी नहीं देखा था कि लीज फाइनेंस है या ऑपरेटिंग, पिछले में तो लाइफ भी नहीं दी हुई थी। तो पिछले में देखें ना, पीवी ऑफ एलपी को फेयर वैल्यू से डिवाइड करें तो जवाब नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा आ रहा है। पीवी ऑफ एलपी को फेयर वैल्यू से डिवाइड करें तो जवाब नाइन्टी परसेंट ज़्यादा आ रहा है, इसलिए फाइनेंस लीज है। और हमारे सवाल में आए, हमारे सवाल में इसकी ज़रूरत ही नहीं, हमारे सवाल में इसकी ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि हमारे सवाल में उसने क्या दी हुई है, लाइफ दी हुई है। तो लाइफ कितनी है, लाइफ कितनी है यार? वो एक सवाल अभी मैंने खोला था क्वेश्चन बारह पास पेपर का, उसका शायद दूसरा पॉइंट आप लोग कह रहे थे हमने किया हुआ है, हालांकि उसका दूसरा पॉइंट अभी तक हमने शायद किया नहीं हुआ, ऐसे ही आप लोग कह रहे थे। हाँ चलें वो भी कर लेंगे, हमें क्या जल्दी है, चार बजे हमें किसी ने लेने आना है। कितने बजे? चार बजे। चार बजे तो वो करीबी मस्जिद में आएंगे ना, नमाज़ पढ़ेंगे जो भी लेने आएंगे, चार बजे तो नमाज है। अच्छा जी, हाँ जी बोलें, कौन सा सवाल कर रहे थे हम?
eighteen
एटीन।
ये, ये इस तरह की चीज़ें हम लोगों को बहुत पता होती हैं, जो काम की बातें हैं वो भूली होती हैं। हाँ जी, क्या देखने के लिए आया था मैं इधर? लाइफ। अच्छा देखने मैं आया था, याद आप लोगों को है। रियली अप्रिशिएट। ये पता नहीं क्या हो रहा है, ये मैं खोल कोई और सफ़र आऊँ, खोल कोई और सफ़र आए। कंट्रोल, वो वाकई नहीं पढ़ा हुआ बचपन में? क्या करते हैं आप लोग फंसते हैं मुश्किल में तो? तो तीन लोगों वाला वाकया नहीं पढ़ा हुआ, गार में फंस गए थे? वो सच्चा वाकया है, वो सच्चा वाकया है, सच्चा किताबों में आता है। तीन लोग गार में फंस गए थे, फिर सबने अपना अपना अमल पेश किया अल्लाह को। एक ने मज़दूर को मजदूरी नहीं दी हुई थी, उसने वो पैसे सेव करके रख लिए थे। फिर एक गुनाह का काम करने लगा, उसने अल्लाह के लिए छोड़ दिया। फिर तीसरा था घर वालों के लिए कुछ लाया, माँ बाप सोए हुए थे, फिर माँ बाप का इंतज़ार करता रहा। जब तीनों ने अपने अपने अमल पेश किए तो फिर अल्लाह ने वो गार इतनी कर दी कि तीनों आराम से निकल गए। तो आप भी कभी फंस जाएं तो नेक अमल। <laughs> अच्छा चलें, तो वैसे आंखें बंद करके सोचे हैं कोई ऐसे अमाल माशाल्लाह आप लोगों के? रशीद मैं तेनू कहना नेक काम कर ले, मान जाया कर तू मेरी। बोले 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 जल्दी बोले, कितनी है लाइफ? पाँच साल। और लीज टर्म किधर है? लेजर लाइट लेके आए कल से, जरा मैं जल्दी बता दिया करें। तो इसलिए लीज क्या बन गई? फाइनेंस। अब क्या करना है? जनरल एंट्रीज, वर्किंग टू छोड़ें, general entries. N I cost, मुझे भी तो प्यार से बुलाओ, चुप तुम्हें प्यार से बुलाएं, एन आई नाम ही इतना अच्छा है। फेयर वैल्यू और PV of LP lower 65.8। अच्छा जी, और इन्वेंट्री कितनी? 58। अच्छा जी, आप बताएं एक एंट्री बारह बार होनी है, जल्दी बोलें वो कौन सी है? सेलिंग एक्सपेंस डेबिट टोटल या जितनी इसने आ, जितनी इसने बियर की है, कितनी? 1.5। नेक्स्ट, बस आगे तो आप एंट्रीज कर लेंगे, कोई मसला नहीं है। अगर आगे भी आप एंट्रीज नहीं कर सकते अगर आगे भी आप एंट्रीज नहीं कर सकते तो फिर आप जाएं। अच्छा, अब किसका सवाल करना है? अच्छा, इसका इंटरेस्ट इनकम पूरे साल का निकालना था। आपको पता है सवाल में ये ट्विस्टों पे ट्विस्टें थी। सवाल में एक ट्विस्ट, सवाल में एक ट्विस्ट ये था कि इसका ईयर एंड इकतीस दिसंबर था और अगली ट्विस्ट ये थी कि इसका ईयर एंड, और आई कैप का अल्लाह भला करे बोल्ड करके लिख दिया, बच्चों को पास कराना चाहता है फुल टाइम, यानी बोल्ड करके बता रहा है कि मैंने ये किया है, तुम्हें फील हो रहा है मैंने किया है। अच्छा जी, अब, अब किसका सवाल सॉल्व करना है? लेसी का सवाल सॉल्व करने से पहले क्या सोचें? जल्दी से मैं छुपा हूं, जल्दी। लेसी का सवाल सॉल्व करने से पहले क्या सोचें? जल्दी बोलें। लो वैल्यू एसेट है या वेल डन, छुपने का फायदा हो गया। तो लो वैल्यू एसेट है इकहत्तर मिलियन, इकहत्तर मिलियन, इकहत्तर लो वैल्यू है, लो वैल्यू है, चपेट मारो, लो वैल्यू है।
शॉर्ट टर्म देख
शॉर्ट टर्म लीज है, शॉर्ट टर्म लीज है।
चार साल के
यार इस तरह क्यों कह रहे हैं, नजर नहीं आ रहा, प्यार से उस टाइम बेटा नजर नहीं आ रहा, खुदा के लिए इस तरह के लफ्ज़ जिंदगी से निकाल दें, अजीब। अच्छा अब बोले R O U debit lease liability वाली करेंगे या सिंप्लीफाइड अप्रोच की चॉइस अवेलेबल है? R O U debit lease liability, वो, वो कहाँ से शुरू, कहाँ से होता है? वर्किंग कहाँ से शुरू होती है? जी बोले एलपी। एलपी क्या है? Down payment plus GRV. Down payment बेटा इधर आना, जी रेंटल
Plus sixteen plus eight plus twenty plus eighteen
plus
twenty
twenty two plus eight
eight जी आर आप उसको उठाएं।
three three आएगी।
ये ना दैट वाज बिट, uh, अजीब, so please try to understand. Lessee के बारे में हमने ये कहा था एक जीआरवी गारंटी करके आएगा, एक जीआरवी सोचेगा, यही कहा था, और फिर निकालेगा एक्सपेक्टेड टू बी पेड।
गारंटी कितनी करके आया है? आठ। तीन नहीं गारंटी करके, गारंटी कितनी करके आया है? आठ। जीआरवी सोची कितनी लेसी ने? सोची। जीआरवी नहीं बल्कि बस रेजिडुअल वैल्यू, रेजिडुअल वैल्यू सोची कितनी?
पाँच
अच्छा, अब इस सवाल में मसला यह है, लिखें लेसी की सोची भी रेजिडुअल वैल्यू अवेलेबल नहीं है, लेसी की सोच वाली रेजिडुअल वैल्यू अवेलेबल नहीं है, लेसी की सोच वाली रेजिडुअल वैल्यू अवेलेबल नहीं है।
वैसे भी सोच रहे
लिख लिया क्वेश्चन के ऊपर किताब पे, लेसी की सोच वाली रेजिडुअल वैल्यू अवेलेबल नहीं है। ये जीआरवी नहीं होती, ये आरवी होती है जो लेसी सोचता है कि मैं एसेट को किस तरह यूज करूंगा। याद है शुरू वाली क्लासों में बेगम की बात की थी, अब वो बेगमात ही इतनी हो गई हैं कि भूल जाएं वो कौन सी वाली थी, वो कौन सी वाली थी, तीन तो आज, आज आ गई हैं। तो लेसी ने अपनी बेगम से पूछा था आपका क्या ख्याल है, आपका क्या ख्याल है मलका रानी कि मैं इस एसेट को कैसे यूज करूंगा, याद आ रहा है? तो लेसर तो ये नहीं पूछता मैं कैसे यूज करूंगा, उसने यूज ही नहीं करना एसेट को। तो लेसर तो बस खुद सोचता है, दस बजे उसके दिमाग से वो निकली थी लाइन एक। तो लेसी सोचेगा कि मैं इस एसेट को कैसे इस्तेमाल करूंगा। अब लेसी की सोच नहीं दी हुई, क्या करें, जो लेसर की सोच है उसी को लेसी की सोच एज्यूम कर लें मजबूरी में, या फिर कहें चलो छोड़ो पर यार पता नहीं लेसी ने क्या सोचा होगा। अब मजबूरी में मैं करा रहा हूँ, अब भाई क्या पंगे ले रहे हैं, अब क्या किया जा सकता है, कोई एक ही नंबर आपका कटेगा, ये जीआरवी जो बंदा गलत लेगा, ज़ाहिर बात है अब सात जमा दस सत्रह नंबर का सवाल है, तो आप जीआरवी गलत ले लेंगे तो मेरे ख्याल से सत्रह में से आपके सोलह नंबर आ जाएंगे, और क्या होना है मैक्सिमम। तो एक छोटा सा है कॉन्सेप्ट एब्जॉर्ब कर लें अगर हो सकता है तो। मेरे ख्याल से तो पेपर में बेशक अजम्पशन ले लीजिएगा, अजम्पशन ना भी लें तो अगर सवाल साइलेंट है तो फिर आप यही अज्यूम कर लें कि जो जीएल ने एस्टीमेट किया है वही किसने एस्टीमेट किया है, एलएल ने। तो मजबूरी में जो लेसर ने आरवी सोची है वही मैं मजबूरी में कितनी, अब बोलें आठ वाली चीज गारंटी कितनी कर दी, गारंटी कितनी कर दी आठ की, और चीज कितने वाली लेके जा रहे हैं, तो एक्सपेक्टेड टू बी पेड, गलत क्यों बोल रहे हैं, चीज कितने वाली लेके जा रहे हैं
पाँच।
पांच की, और गारंटी कितनी की हुई थी आठ वाली लेके जाऊंगा। यार भू-, भूल रही हैं चीजें, लेसी कैसे सोचता था यार। ये डायग्राम एक बनी हुई थी, ये डायग्राम बनी हुई थी, ये खोलते हैं। आ, डायग्राम तो नहीं, एग्जांपल्स करवाई थी आपको, ये देखें ज़रा अगर याद आ रही है। अगर रेजिडुअल वैल्यू एंड पे बारह पंद्रह है और लेसी ने गारंटी कितनी कर दी है, जल्दी बोलें, ये आप लोगों को ही कराया हुआ है। एस्टीमेट कितना है? पंद्रह, और गारंटी कितनी कर दी है? दस की। तो अब बोलें क्या करेंगे, जल्दी बोलें, जल्दी बोलें। दस का वादा किया है और जब चीज़ एंड पे देके जाएंगे उम्मीद है पंद्रह वाली ही देके जाएंगे, तो कुछ देना होगा और नहीं, निकल जाए कोई मसला। और आगे अगर अट्ठारह गारंटी कर दी है कि तुम्हें अठारह वाली चीज़ दूंगा और एंड पे चीज़ पंद्रह वाली दे रहे हैं, फिर तीन। अब देखिए गारंटी वाली ज़्यादा है और जो मैंने सोची है वो हमारे सवाल में भी तो देखें इसी तरह है, हमारे सवाल में देखें इसी तरह है, गारंटी वाली कितनी है, ज़्यादा है, हमने क्या सोची है वो मजबूरी में सोच ली है जो लेसर की सोच है। तो लेट्स डिस्कस इट नाउ. कितने वाली चीज मैं दे के जा रहा हूं एंड पे, और वादा क्या किया था कितने वाली कम से कम दे दूंगा, एक्सपेक्टेड टू बी पेड। तो ये बड़े मुश्किल तरीके से थ्री निकला है, ये नोट कर लें, इस वजह से ये वाला थ्री यहाँ ले लिया। ये तो बहरहाल वर्किंग का पार्ट नहीं है, ये तो ऐसे डब्बे में डालना पड़ेगा। मजबूरी में क्या किया, जो सोच,
लेसर की थी वही।
ओके जी, पीवी सोलह, लेसी कौन सा रेट यूज करे,
Ten percent.
अगर उसको पता है इंप्लिसिट तो इंप्लिसिट कर ले, नहीं तो इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट। आप बताएं क्या लिखा हुआ है, तो कौन सा यूज करें? अब सारे लोग अटेंटिव हो जाएं, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आने लगा है। अगर ये लिखा होता पेपर में, वो तो गिवन ही नहीं है, इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट गिवन ही नहीं है, फिर वो सवाल में एक लाइन देखे नीचे लिखी हुई है, डिस्काउंट रेट ऑफ बारह percent may be assumed wherever required but, तो अगर कोई चीज आपको चाहिए और आप ढूंढ रहे हो और नहीं अवेलेबल, फिर ये गुजारा चला लो। Market rate in any case use नहीं करना, मार्केट रेट खास है लेसर के लिए, और वो भी सिर्फ मैन्युफैक्चरर और डीलर लेसर के सवाल में। तो ये एक बड़ा मजे का सवाल बन गया ये पॉइंट डाल के नॉट वाला जी। अठारह इंटू वन पॉइंट, अभी तो पता है अल्लाह का शुक्र है, raise to power minus plus
One one twenty into one point one
one point one raise to power plus twenty two into
minus two raised to one point one raised to
plus three into
one point one raised to minus one sixty-seven point four seven.
sixty seven point four seven. जी हाँ जी, यकम
जनवरी बाईस जनवरी बाईस fifty one point five
जी
जनवरी तेईस five point eighty five point one five twelve point one five Twelve point nine.
टू है ना, बस ठीक है। एंट्रीज करनी है, एंट्रीज करनी है, क्या करना है?
Balance sheet और प्रॉफिट लॉस एक प्रॉफिट लॉस बुक्स
बैलेंस शीट और प्रॉफिट लॉस बनाना है। डन। अच्छा जी, फिर अगर बैलेंस शीट प्रॉफिट लॉस बनाए तो वर्किंग थ्री बी मैं कर रहा हूँ। आर ओ यू की कॉस्ट पी वी sixty seven point
five
और PV of decommissioning.
Decommissioning nine into one point one
क्या डी कमीशनिंग अभी होनी है या चार साल बाद? मैं आर ओ यू की कॉस्ट क्यों निकाल रहा हूं? क्योंकि मैं जनरल एंट्रीज नहीं कर रहा। आर ओ यू की कॉस्ट में क्या जाता है? थोड़े दिन पहले पढ़ा था, कल पढ़ा था आर ओ यू की कॉस्ट में क्या जाता है। आर ओ यू की कॉस्ट में present value of lease payments जाती हैं, और अगर उसमें डाउन पेमेंट और पहला किराया ना लें तो वो भी जाता है, लेकिन अभी तो हमने एलपी में पहला किराया डाउन पेमेंट वगैरह कवर कर लिया है। और आर ओ यू की कॉस्ट में कल हमने पढ़ा था इंस्टॉलेशन जाती है, डी इंस्टॉलेशन की पीवी जाती है, और आर ओ यू की कॉस्ट में हमारी initial direct cost lawyer fee जाती है। तो ये सारी चीज़ें मुझे अवेलेबल है नहीं, मुझे सिर्फ पीवी ऑफ एलपी अवेलेबल है और पीवी ऑफ डी कमीशनिंग। अब ये जो पीवी ऑफ डी कमीशनिंग है इसके लिए कौन सा रेट यूज करना है ये मैंने आपको नहीं बताया हुआ कभी। पीवी ऑफ डी कमीशनिंग के लिए कौन सा रेट यूज करना है ये मैंने आपको कभी नहीं बताया, तो ये I S thirty seven में डिस्कस करेंगे। इसलिए उसने यहां लाइन लिख दी, जो रेट आपको नहीं पता वो I S thirty seven में पढ़ेंगे उसका तरीका क्या रेट होता है, तो P, PV of D commissioning के लिए तो वहां मजबूरन कौन सा रेट यूज कर लो, इसलिए ये ट्वेल्व परसेंट यहां यूज हो रहा है, क्योंकि वो जो मैंने आपको डायग्राम दिखाई भी है ये पीवी ऑफ डी कमीशनिंग के लिए नहीं है डायग्राम, इसमें कहीं रेट दिया हुआ है पीवी ऑफ डी कमीशनिंग का? दिया हुआ है नहीं। अगर इसमें रेट नहीं दिया हुआ पीवी ऑफ डी कमीशनिंग का तो कहता है रेट फिर कितना यूज कर लो जहां रिक्वायर्ड हो लेकिन ना मालूम हो, ट्वेल्व परसेंट, इसलिए बारह परसेंट यूज करें। बताएं
nine into one point one two
nine into one point one two, लेकिन कितने साल बाद डी कमीशनिंग करानी है
चार
जी?
five point seven
five point seven two.
plus two point five
क्या टू पॉइंट फाइव है?
I D
IDC है सवाल में? ओ ग्रेट, मैंने समझा नहीं है, ये तो बहुत अच्छा हो गया जी।
two point five seventy five point seven.
तो मेरे ख्याल से ये और वर्किंग है, कर लिया करें अगर उसने पी एंड एल और बैलेंस शीट मांगा है। अब यहां खड़े होके अगर लेसी की पहली तीन चार क्लासें ली हुई हैं तो बता दें पी एंड एल में क्या आता है? डेफिसिट इंटरेस्ट, बस बस और कुछ नहीं आना। और क्या आता है बैलेंस शीट में? R O U, lease liability और
Interest payable.
Interest payable. चलिए यार डायरेक्ट बनाते हैं P and L balance sheet. कब का इंटरेस्ट पेमेंट देखनी है या सिर्फ खर्चा देखना है अभी?
ये फिंगर हो गई, ये थंब हो गया। ये किस साल का इंटरेस्ट है?
इकतीस दिसंबर बाईस।
बाईस के साल का। ये किस साल का इंटरेस्ट है? मुझे ये पूरा चाहिए या मैं तीस सितंबर बाईस को अपना पी एंड एल बना रहा हूँ?
तीस सितंबर
तो तीन महीने में उठाऊं 2021 से और नौ महीने उठाऊं 2022 से। एग्री करते हैं तो हाथ खड़ा कर दें। तीन महीने में उठाऊं 2021 से और नौ महीने उठाऊं 2000 जी नहीं 2021 से नहीं उठाए जाएंगे क्योंकि लीज ही इस साल शुरू हुई है। तो तीन महीने 2021 से क्यों नहीं उठाए जाएंगे? लीज ही 2022 से शुरू हुई है। असूली तौर पे ये ईयर जो है ना, ये ईयर मैंने क्या सोचा करें, किसी को याद है ये ईयर सोचवाने का तरीका बताया था एक दफ़ा बहुत बुरी हुई थी आप लोगों के साथ, जिसमें पता नहीं तीन पेमेंट से आपने इंटरेस्ट निकालना था इकट्ठा करके। तो इसलिए अरसा सोचा करें। मैंने माना कि ये पिछले साल का अक्टूबर नवंबर दिसंबर और हमारे साल का जनवरी से सितंबर का कैलेंडर है, लेकिन पिछला साल तो देखे ही मत क्योंकि लीज ही हमारे साल शुरू हुई। बोले
Five point two nine by twelve.
into
Three point nine.
Three point Depreciation.
Nine.
अब वो वर्किंग थ्री मुझे हेल्प आउट कर देगी, वर्किंग के working three right of use की जो कॉस्ट निकाली हुई है seventy five point Divided by
Seven. Four into nine by twelve. Fourteen point two.
कितने लोगों ने direct P and L balance sheet बनाया था घर में? कितने लोगों ने जर्नल एंट्रीज करने के बाद P and L balance sheet बनाया था? So that is wrong approach, तो पेपर में बहुत टाइम लग जाएगा इस तरह। तो कोई ऐसा सफ़ा है किताब में जहां P and L balance sheet में बताया हुआ है क्या क्या चीज़ें आती हैं? वही जो चार सफ़े हमारे मेन है, तीन चार सफ़े, उसमें सब कुछ बताया हुआ है P and L balance sheet में क्या आता है। तो वो तो उनके लिए सफ़े हैं जिनको मैंने कहा था उन्होंने पेज रख के उन सफ़ों के ऊपर सब कुछ सोच लिया हुआ है कि क्या क्या आता है। रशीद अजय भी कर लिए काम तो साढ़े तीन घंटे का हो गया फिर। चल बीस मिनट कोई खैर है यार, चल फिर सारे ही प्रोग्राम अज कैंसिल यार। अस्सलाम वालेकुम यार, मैं नहीं आ सकता यार आज। अस्सलाम वालेकुम यार, मैं नहीं, अस्सलाम वालेकुम यार, मेरे जो सारी कमिटमेंट्स हैं ना मेरे सेक्रेटरी कैंसिल कर दो। इंशाल्लाह दो हज़ार अट्ठाईस तक मैंने ca करना है, तो ये मेरी सारी कमिटमेंट्स कैंसिल कर दो दो हज़ार अट्ठाईस तक। सेक्रेटरी तुम्हें भी मैं निकाल रहा हूँ, अब तो काम ही नहीं तुम्हारा कोई, तुम तो अपॉइंटमेंट्स मुझे लेके देते थे, तो जाओ निकलो। तो अपने अपने सेक्रेटरी फारग कर दें अब, कोई ज़रूरत नहीं बस।
Seventy five point seven.
Seventy five point seven minus
Fourteen point two.
Fourteen point
One point two. Sixty one point five.
Twelve point eight point five
पॉज कर दो भाई, पॉज करना कुछ नहीं, क्लास के बाद आ जाना।
और ये
जिनको आ गई, कितनों को आ गई। अच्छा जी, अब नॉन करंट लाइबिलिटीज और करंट लाइबिलिटीज की तरफ आए तो लीज लाइबिलिटी और current portion of lease liability. हमारे साल की पेमेंट के नीचे लाइन लगा दें। हमारा साल कौन सा है? बाईस। बाईस की पेमेंट के नीचे तीस सितंबर बाईस हमारा साल है, यानी तीस सितंबर बाईस में यकम जनवरी बाईस को पेमेंट हुई है ना, तो ये किधर चला गया? करंट में। और नॉन करंट में
thirty eight point seven.
Thirty eight point.
Interest
Rashid को पता चल रहा है की हो रहा है या इंजी मुंह चौके लगे हैं तू। Sorry sorry, face lift and watching for nothing. अच्छा जी, अब लाइनें लाइनें मिटा दें, फिंगर तैयार कर लें, थंब तैयार कर लें, फिंगर थंब अप्रोच। ओके जी, अब मुझे क्या चाहिए? इंटरेस्ट पेएबल तीस सितंबर बाईस एज ऑन, एज ऑन तीस सितंबर बाईस आई नीड इंटरेस्ट पेएबल। ये खतरे की तलवार है जो मंडे की तरह लटक रही है। ठीक है, अच्छा भला समझ आ रहा होता है, पता नहीं माइंड को उधर दोबारा ले जाते हैं मेरे, इतनी मुश्किल से मैं लीज में आया था। चलें जी वापस वापस, तीस सितंबर बाईस मेरा ईयर एंड है, तो फिंगर और थंब, क्या दो हज़ार बाईस का पूरा इंटरेस्ट यहां से मिलेगा दिसंबर तक का? मुझे सिर्फ कितने महीने का चाहिए? नाइन मंथ्स का। क्या इसमें से अगर मैं नाइन मंथ्स का इंटरेस्ट निकाल भी लूं नौ बटा बारह करते तो क्या वो तीस सितंबर बाईस को पेड है या अनपेड है? को बोला करें ना, पेड है या अनपेड है? अनपेड। बिला वजह सवाल करा रहे हैं, घर में भी मैंने कर लिया था एक, तो इतना टाइम जाया करते हैं, हद होती है। इंटू नौ बटा बारह।
Three point nine.
आज पसंद आई आपको वर्किंग थ्री? तो वर्किंग थ्री जरूर किया करें मेरे भाई, क्योंकि आर ओ यू की कॉस्ट अवेलेबल नहीं होती, फिर डेप्रिसिएशन निकालना भी मसला होता है, बाकी चीज़ें भी कैलकुलेट करना मसला होता है। जहाँ एंट्रीज हो रही होती हैं तो वहाँ फिर टेंशन नहीं है। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि जनरल एंट्रीज क्या होंगी?
Journal entries, R O U debit lease liability, R O U debit payable to मजदूर, कैश पाल दीवान ना किया करें ना ऐसे, इतनी तो पोंगी ना मारे ना। ये पेएबल है, कहाँ कैश हो रहा है? ये इंस्टॉलेशन की एंट्री है, डी इंस्टॉलेशन की एंट्री है। साथ में बताएं डी इंस्टॉलेशन चार साल बाद है शहजादे, डी इंस्टॉलेशन चार साल बाद है, मजदूर हिलते रहे ऐसे, डी इंस्टॉलेशन चार साल बाद है, दस नहीं चार कर लें, चार साल बाद है डी इंस्टॉलेशन, और तू कैश, तू सबको ही दुनिया में पैसे एडवांस में दे दे। आर ओ यू डेबिट, अब सोच के बोल रहे हैं कैश, इधर कैश ही है। और उसके बाद एल एल डेबिट कैश, और उसके बाद depreciation debit accumulated depreciation, interest expense debit, interest payable credit. चलो ठीक है, सही सवाल आ रहे हैं, मैं भी कर लूँगा इंशाल्लाह, तो देखते हैं। वैसे वेडनेसडे को पता नहीं क्या एमसीक्यूज में आएगा, दिखा दूँ थोड़ा सा वेडनेसडे की जो तैयारी हो रही है। चलें
रिकॉर्डिंग पोस्ट करवा।
भाई, इधर एनईटी आता है,
नेट पागल हो गए।
चलें जी एंड पे टाइम बचा तो देख लेंगे। करो यार, जो मैंने प्लान किया हुआ था वो ख़त्म हो गया है। अभी आप लोगों ने बताया था कि पास पेपर का क्वेश्चन बारह का कोई पार्ट बी रहता है, तो well I am very much, um, uh, um, क्या कहते हैं, interested in your future and, uh, you people are real champs. Uh, may Allah give you champs like you. Um, अल्लाह आपको नेक औलाद दे। जो हाँ बच्चे निकालें जी पास पेपर क्वेश्चन बारह। कौन बोला था, कौन बोला था नहीं हुआ हुआ?
ये भाई बोला।
नहीं मुझे बताएं बोला कौन था, हाथ खड़ा करें, कौन बोला था कि बारह का बी नहीं हुआ? वेल डन, सौ रुपए नाम। अच्छी बात है ना, नहीं हुआ हुआ ना।
सर ये तो आपने खुद ही कहा था।
पढ़ें जी सवाल। Using the information given in part A. अच्छा, हमने ये समझा दो लाइन का सवाल है, इसे पहले कर लेते हैं। तो उसने बेटा 150, हमने ये समझा दो लाइन का सवाल है, इसको पहले कर लेते हैं। तो उसने क्या कहा, using information in part A. तो आज आके खोती बोर्ड तले हम वहीं दोबारा खड़े हो गए। ये इसको क्या, क्या मुहावरा बनाया पंजाबी लोग जो है ना, वो पठानों के भी होंगे मुहावरे, हमें तो नहीं पता ना, अब हम क्या करें। Using the information given in part A, बुरा ना बनाया करें। प्रिपेयर नोट फॉर इंक्लूड, सिंध वालों के भी होंगे, बलूचिस्तान वालों के भी होंगे। यूजिंग द इंफॉर्मेशन, दुबई वालों के भी होंगे, कोई ले रहा है वहां से class. Prepare a England, जो प्रिपेयर अ नोट फॉर ज्यादा होगी, prepare a note for inclusion in financial statement. यार देख क्या हो, कोई फॉरेन क्लाइंट तो नहीं हमारा जिसने बाहर का नंबर रजिस्टर करा के इंग्लैंड से क्लासें ले रहा हो कि मैंने पाकिस्तान का ca करना है। Prepare note for inclusion in financial statement life my leasing for the year end इकतीस दिसंबर दो हज़ार बारह। ये कौन है भाई? L L L, L L L कौन है? Lessee lesser. Part A की तरफ आए ना। ऑन यकम जनवरी 2020 Dettol limited acquired a machine on lease from LLL for the first installment is that was paid on यकम जनवरी 2000 and all अगली installments are payable on। भाई ये हो तो नहीं गया हुआ पार्ट बी? नहीं हुआ हुआ, well done. And all subsequent annual installments are payable सौ रुपये वापस ऑन यकम जनवरी सब्जेक्ट टू इंक्रीज ऑफ। अच्छा जी, आ, ये आईडीसी किसने इनकर किया है? कितनी? An incentive to DL for entering into lease, LLL reimburse rupees. जाना है आपने? जाने आपने? जाए। और किस किसने जाना है? मैं अकेला ही रह जाऊंगा इधर। LLL has incorporated implicit rate of 11% per annum which is known to DL. The residual value of the machine at the end of 3 years is estimated at, out of which DL has guaranteed 20 million. DL is also obliged to incur decommissioning cost of 4 million at the end of. इस लाइन को मैं क्यों काट दूं? क्योंकि ये लेसी के लिए है। और अब मैं सवाल में किसकी तरफ मूव करने लगा हूं? लेसर की तरफ। कैलकुलेटर पकड़ लें, जल्दी आपको फारिग कर देते हैं बस सोल्यूशन से दिखा के। अ, कौन सा है सोल्यूशन? 12, इस पर खुद ही घर में कर लीजिएगा।
रिक्वायरमेंट पढ़े जी क्या है? आपने क्या बनाने? किसकी बुक्स में? लेसर की बुक्स में। फॉर the year ended इकतीस दिसंबर 2020। अच्छा, रेंटल बताएं,
Thirty five
35, और उसके बाद and all subsequent installments are payable on subject to increase of 10% each year. और टोटल रेंटल कितने बने? तीन। तो पहला किराया बोले
five
35, दूसरा किराया
Eight point five.
और तीसरा किराया
Forty two point three five.
42.35। डन। अच्छा, DL incurred IDC of 5 million. Excellent, कुछ नहीं करना। वाई? एक लाइन मैंने ये भी काटी थी, क्यों काटी थी? लेसी के लिए। ये भी किसके लिए बोले? इन्वॉल्व होना बीच में जरा पता चले। As an incentive to DL for entering into lease, LLL reimbursed 2 million. ये क्या चीज रीइंबर्स हो रही है? As an incentive to DL for entering into the lease, उसे लीज का मैंने इंसेंटिव दिया तो उसको मैंने 2 मिलियन क्या कर दिया? अब मुझे ये बताएं कि डीएल ने कितनी आईडीसी इनकर की? 5 की। आईडीसी, आईडीसी पहले, पहले बताएं की कितनी incur? As an incentive to DL for entering into lease, LLL reimburse 2 million. LLL ने रीइंबर्स कर दिया उसको 2 मिलियन। मुझे ये बताएं ये आईडीसी रीइंबर्स हो रही है, सोच के बताइएगा जल्दी से, ये आईडीसी रीइंबर्स हो रही है या ये लीज इंसेंटिव है? कितने लोगों को लग रहा है ये आईडीसी रीइंबर्स हो रही है? भाई इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट नहीं रीइंबर्स हो रही। उसने पता है क्या लफ्ज लिखा है? As an incentive for entering into lease. Lease में तो मेरे पास आ गए इसलिए मैं तुम्हें 2 मिलियन रीइंबर्स कर रहा हूं। मैंने कहा था ये 2 मिलियन इस 35 में से माइनस कीजिएगा। और आज 18 वाले सवाल की अंग्रेजी देखें, 18 वाले सवाल की अंग्रेजी बताएं क्या है।
आउट ऑफ विच, उसमें से, और वो अलग ही फिक्र है, उसमें आईडीसी का जिक्र ही नहीं हुआ, उसमें किस चीज का जिक्र हुआ है?
Entering into the lease.
मैं कह ये रहा हूं कि अठारहवें सवाल में ना लेसर ने लेसी को कहा कि तुमने लॉयर को इतने दिए, आउट ऑफ विच इतने से मेरे से ले लो। लेकिन आज के सवाल में कुछ हो रहा है, लेसी ने लॉयर को पांच दिए, फिर फुल स्टॉप लग गया,
और तीन
क्योंकि तुमने मेरे साथ लीज की है इसलिए मेरे से एक इंसेंटिव ले लो, इसलिए इसको कहां से लेस करेंगे?
इसलिए मैंने
और रीइंबर्स का लफ्ज क्यों यूज कर रहे हैं? रीइंबर्स का लफ्ज यहां भी यूज कर रहे हैं, रीइंबर्स इसलिए यूज कर रहे हैं कि उसने शायद पहले किराया दिया होगा पैंतीस फौरन, और इसने उस पैंतीस में से दो जो है वो वापस कर दिया होगा।
दो माइनस
तो डेट्स वाई क्या ये बारो बार एंट्रीज में जाने या ये वर्किंग वन में जाने लेसर के लिए? वर्किंग वन में जाने। तो देखें, देखिए हमने लेसी की आईडीसी पूरी पांच लिया, वरना पांच माइनस दो ये भी तीन लेते फिर। अभी पिछला सवाल किया ना, तो हमने पूरी लिया पांच, तो ये लीज इंसेंटिव है, इसको बता दें कहां से खत्म करें। तो पहले रेंटल में से माइनस कर लें, बारों बार नहीं लेके जाना इसको एंट्रीज में, इसको पहले रेंटल में से माइनस कर लें, ये माइनस हो गया, डन। आगे चलें। LLL has incorporated implicit rate of 11% per annum which is known to lessee. चलें which is known to lessee अभी छोड़ें क्योंकि हमने लेसी का सवाल नहीं कर रहे, हम किसका सवाल कर रहे हैं? Which is known to lessee छोड़ें। मुझे बताएं लेसर का इम्प्लिसिट रेट क्या है? 11%। The residual value of machine at end of, अच्छा लेसर कैसे सोचता होता है, किसी को याद है? लेसर, लेसर
नौ बजे और दस बजे
आ, दस बजे खुद सोचता है,
और नौ बजे गारंटी।
दस बजे खुद सोचता है और नौ बजे गारंटी लेता है। डन। अब ये जो एडजस्टमेंट मैं पढ़ने लगा हूं किसके एंगल से पढ़ने लगा हूं? लेसर के एंगल से। The residual value of machine at the end of 3 years is estimated at 30. The residual value of machine at the end of 3 years is estimated at 30. नीचे वाले के लिए एस्टिमेट का लफ्ज यूज नहीं होता, नीचे वाले के लिए किसका लफ्ज यूज होता है? हैज गारंटेड इतने। अंदाजा तो वो दिमाग से जो लाइन निकल रही थी 10 बजे, नहीं डायग्राम याद, तो 10 बजे जो डायग्राम तो ये 10 बजे वाली है, एस्टिमेट बोले 30, out of which DL has guaranteed 20, जिसमें से डीएल ने 20 गारंटी कर दी है, डीएल ने।
तो यूजीआरवी, तो ट्वेंटी कहाँ चला गया? जीआरवी में, और टेन यहां तक क्लियर हो गया, हाथ खड़ा कर दें। अच्छा, अभी तक सवाल में क्या क्या दिया होता? रेंटल दिए हुए थे तीन,
यस सर, इंसेंटिव दिया
इसके बाद लीज इंसेंटिव हमने वहां से माइनस कर दिया क्योंकि बारों बार नहीं लेके जाना लीज इंसेंटिव को, उसमें वर्किंग वन से ही रूट कराना है।
और फिर
और आखिरी बात यूजीआरवी दी हुई थी। नेक्स्ट, ये एक लेसी की कॉस्ट से डिस्काउंट रेट ऑफ बारह percent may be assume wherever required but not given. अच्छा जी, अब आप हजरात मुझे ये बता दें कि ये जीआई में निकाल रहा था या एनआई निकाल रहा था? पैंतीस का कराया, थर्टी एट का कराया, फोर्टी टू का कराया, उसके बाद ट्वेंटी जीआरवी और टेन यूजीआरवी, और उसके बाद चलते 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 ये लीज इंसेंटिव यहाँ माइनस कर दिया। अल्लाह का शुक्र है सब कुछ ही इसके अंदर आ गया है, अब कुछ रह नहीं गया हमारा जो बारह बार जनरल एंट्रीज में जाना है, जनरल एंट्रीज में से मांगी भी नहीं। ये क्या आ गई हमारी एनआई कैसे आ गई? अभी तक तो जीआई थी। हाँ, ये तो मैंने साथ लगा दिए ना, तो मैंने सुस्ती की है इस सवाल में, सोल्यूशन में, माजरत, मैंने क्या नहीं निकाला? जीआई, बल्कि डायरेक्ट क्या निकाल दिया है। आप लोग पेपर में जीआई पहले निकालिएगा, तो नोट बनाना है ना आगे, जरा शॉर्टकट यूज हो जाएगा। अच्छा, अब ये मेरी एनआई निकल आई, एनआई इज वन ट्वेंटी फोर। वैसे बेहतर है पीवी ऑफ एलपी और पीवी ऑफ यूजीआरवी ना अलग अलग निकालें। ये मैं वजह बताता हूँ क्यों, इसलिए नहीं कि मैन्युफैक्चरर डीलर लेसर का सवाल है, ये सिंपल लेसर का सवाल है, लेकिन फिर भी किसी वजह से आपको बताने लगा हूँ। पीवी ऑफ एलपी और पीवी ऑफ यूजीआरवी अलग अलग निकालें, लेकिन इतने लंबे चक्रों में ना पड़े अभी आप। अभी आप सिर्फ मुझे ये कर दें पीवी ऑफ यूजीआरवी, बाकी फिर पीवी ऑफ एलपी होगी। पीवी ऑफ यूजीआरवी निकाल दें, ten into one point one one raise to power minus three. जी कितना?
Seven point
सेवन पॉइंट, और बाकी कितनी थी उसमें से ज़रा माइनस करके बता दें, वन ट्वेंटी फोर में से सेवन पॉइंट थ्री कर देना इसको,
one one six point seven six point seven
वन वन, अच्छा, और टोटल
one twenty four.
वन ट्वेंटी फोर। अब, अब यहां पे खड़े होकर मुझे बताएं <clears throat> कि मैं क्या करूं। यहां पे खड़े होकर टेस्ट कर लेते हैं कि लीज फाइनेंस है या, यहां पे खड़े होकर टेस्ट कर लेते हैं लीज फाइनेंस है या ऑपरेटिंग है। कोई मसला यहां तक?
No sir.
अच्छा, लाइफ नहीं दी हुई सवाल में। क्या तीसरे साल के एंड पर एसेट मुफ्त में?
No sir.
No, we are clear no, क्योंकि नहीं, नहीं है तो फिर नहीं है। क्या तीसरे साल के एंड पे बाजार से कम पैसे देके ट्रांसफर? क्या अगर मैं तीन को डिवाइड करूं,
लाइफ नहीं है।
डेटा अवेलेबल नहीं है, इसका जवाब नो नहीं है, डेटा अवेलेबल नहीं है।
वैसे ही
उसके बाद पीवी ऑफ एलपी को अगर मैं पकड़ूं, पीवी ऑफ एलपी को 116.7, मैंने कहा था एनआई को ना लिया करें, पीवी ऑफ एलपी, और डिवाइड करूं फेयर वैल्यू से, फेयर वैल्यू भी नहीं अवेलेबल, फेयर वैल्यू भी नहीं अवेलेबल। ऐसा स्पेशल नेचर का नो। पहले दो का जवाब आ गया नो, पांचवें का जवाब आ गया नो, और तीसरे चौथे का डेटा अवेलेबल नहीं है।
आगे दो ये हुआ।
अब मेरे भाई इस अटेम्प्ट में जो लोग ऑपरेटिंग लीज का सवाल करके आए थे उन्होंने भी बता दिया था हम पास हो गए हैं। मुझे ये नहीं पता कि उसी सवाल की वजह से हुए थे या बाकी सवालों की वजह से हुए थे, बाकी सवालों की वजह से भी तो हो सकते हैं। और जो लोग फाइनेंस लीज का सवाल करके आए उन लोगों ने भी ये कह दिया कि हम पास हो गए। बहरहाल आई कैप को ईमेल की, आई कैप ने को जो जवाब दिया कुछ इतना, इतना अपीलिंग नहीं था। आई कैप ने कहा आमतौर पे मशीनों की लाइफ तीन चार साल बाद होती है, टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी से चेंज हो रही है, तो अगर इसकी मशीन की लाइफ तीन साल एज्यूम कर लेते आप तो फिर तो हंड्रेड परसेंट अरसा कवर हो रहा था, चार साल एज्यूम कर लेते तो भी सेवेंटी फाइव परसेंट कवर हो रहा था। तो आमतौर पे टेक्नोलॉजी जितनी तेज़ी से चेंज होती है तो ये कोई ऐसा वैलिड आर्गूमेंट नहीं था आई कैप का। तो बज़ाहिर ऐसा कुछ पता नहीं चल रहा। कुछ लोगों का ये कहना था कि इम्प्लिसिट रेट दिया हुआ है तो इसका मतलब है कि शायद वो लेसर का फाइनेंस लीज ही सॉल्व करवाना चाह रहा है, क्योंकि लेसर के सवाल में रेट तभी दिया होता है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेसर के कोई सवाल ऐसा भी पेपर में आ सकता है आपको रेट दिया और टेस्ट लगा के आप किस नतीजे पे पहुंचेंगे लीज क्या है, ऑपरेटिंग लीज है। तो इस सवाल में आज तक हमने सवाल किए थे, किसी में लाइफ मिसिंग होती थी, किसी में फेयर वैल्यू मिसिंग होती थी, तो तीसरा चौथे में से कोई एक टेस्ट नहीं लग पाता था। लेकिन ये ऐसा वर्स्ट सवाल है कि इसमें लाइफ भी मिसिंग है और फेयर वैल्यू भी मिसिंग है। बस ये एक मसला था इस सवाल के अंदर, जिस बुनियाद के ऊपर ये डिसाइड नहीं हो पा रहा था कि लीज फाइनेंस या ऑपरेटिंग। बहरहाल मेरे ख्याल से उसने दोनों को ऑनर किया होगा, और उसके बाद से लेके जब चीटर चीटर ने रोलर रोलर डाला था, तीन साल हो गए, अल्लाह का शुक्र है ऐसा पंगा उसने दोबारा नहीं लिया किसी सवाल के अंदर। तो ये मसला है इसमें। आगे अब अगर इसको मैं फाइनेंस लीज एज्यूम करूं जैसे कि मैंने आपको बताया है, तो फिर तो कुछ भी नहीं है इसमें। पैंतीस माइनस दो तैंतीस का रेंट है, वो दो रुपये का लीज इंसेंटिव है, और ये सारी रेंटल्स हैं और ये सब, और नोट आपको बनाना आता है, ये मैच्योरिटी एनालिसिस बन जाएगा और ये रिकॉन्सिलेशन बन जाएगी। मैं आपको एक छोटा सा फिक्रा लिखवाना चाह रहा हूँ पॉइंट बी के साथ।
कि तीसरा चौथा टेस्ट नहीं लग सकता, तीसरा चौथा टेस्ट नहीं लग सकता क्योंकि डेटा अवेलेबल नहीं है।
सवाल
इसके साथ लिखें ना, बेहतर है, इधर छोड़ें, इसके साथ लिखें, तीसरा चौथा टेस्ट नहीं लग सकता क्योंकि डेटा अवेलेबल नहीं है। अब कंक्लूजन क्या ड्रॉ करें, तो इसलिए अब हम अपने समझ लेंगे कंक्लूजन क्या ड्रॉ करें,
सर फेयर वैल्यू यूजफुल लाइफ
तो इसलिए फाइनेंस से ऑपरेटिंग जिस मर्जी से सॉल्व कराते। अजीब सा कंक्लूजन है बट लिख लें, फिर नोट डाल देते ना आपके टेस्ट परफॉर्म नहीं हो पा रहे, इसलिए फाइनेंस या ऑपरेटिंग जिस मर्जी से कराते। अच्छा, ये अभी डिस्कशन हमारी इंपॉर्टेंट नहीं है कि ये फाइनेंस है या ऑपरेटिंग है, हमारे लिए ये डिस्कशन इंपॉर्टेंट है कि सवाल में चलते चलते जब लेसी लेसर का सवाल हो तो थोड़ी सी ज़रा अकल लगाकर देखना होता है क्या चीज़ें लेसी के लिए हैं, क्या चीज़ें लेसर के लिए हैं, क्या चीज़ें दोनों के लिए हैं। अब अगर इस सवाल को मैं इस एंगल से पढ़ूं तो फिर आप शायद कंफर्टेबल फील करें। यकम जनवरी को हमने एक मशीन ली लीज पर तीन साल के लिए, ये तीन साल लेसी लेसर दोनों के लिए बात है। पहला किराया पैंतीस मिलियन है, किराया भी दोनों के लिए बात है, लेसी के सवाल में भी यूज होगा इंशाल्लाह, लेसर के सवाल में भी यूज होगा, और हर साल टेन परसेंट से बढ़ना है, ये बात भी दोनों के लिए है। लेसी ने अपने लॉयर को पांच मिलियन दिए, ये बात किसके लिए है इसकी? और अगर ये बात लेसी के लिए है तो अगर वो चार सफे की समरी याद है तो इसकी एंट्री भी साथ ही बोल जाएं, आर ओ यू डेबिट, तो इसलिए ये लेसी के सवाल में बारह बार चली जाएगी। लीज इंसेंटिव दिया दो का, इसको लेसी भी पहले किराए में से माइनस करेगा, लेसर भी पहले किराए में से माइनस करेगा। रेट रूट का फड्डा कोई नहीं है, रेट में मैं लेसी लेसर की डिस्कशन नहीं करा क्योंकि वो एक डायग्राम ऑलरेडी अवेलेबल है, वो हमें हेल्प आउट कर जाती है, तो इसलिए रेट वाली बातें मैं नहीं पढ़ा। उसके बाद रेजिडुअल वैल्यू की याद रखिएगा, लेसी के लिए डिस्कशन अलग होती है और लेसर के लिए डिस्कशन अलग होती है। लेसर पहले नौ बजे गारंटी लेता है, फिर दस बजे खुद सोचता है। लेसी पहले गारंटी दे के जाता है, फिर खुद सोचता है, फिर देखता है कि एंड पे पेमेंट बनेगी या नहीं।
लेसी कुछ ऐसे करता है। और उसके बाद ये डी कमीशनिंग कॉस्ट थी, इसकी एंट्री सोचें, फिर डिसाइड करें ये लेसी के लिए लाइन लेसर के लिए।
ये
R O U debit payable to मजदूर क्रेडिट, इसलिए ये लेसी के लिए। और एंड पे रेट अवेलेबल था चार को, जिस पे हमने डिस्काउंट किया था। ठीक है, ओवर। सलाम। हाँ जी, कौन है जो क्वेश्चन
जो वर्किंग ज़ीरो है
होमवर्क देख लीजिएगा जो मैंने डाला।
वो वर्किंग ज़ीरो है वो सिर्फ डीलर और मैन्युफैक्चरिंग
ऑन रखो वीडियो। वर्किंग जीरो,
हम उससे।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, उससे क्या करना है आपने? किधर है एफ सोलह? वर्किंग जीरो। लेसी के सवाल में अगर रेंटल मिसिंग हो तो भी वर्किंग यही यूज करनी है। लेसर के सवाल का अगर डेटा आ जाए सिंपल तो भी यही यूज करना है फॉर्मूला। और अगर मैन्युफैक्चरर वर्किंग जीरो किसी भी टाइप के सवाल में अगर कोई चीजें मिसिंग हो तो यही यूज करना है, लेकिन रेट कौन सा यूज करना है, बस इम्प्लिसिट रेट। ठीक है, वीडियो क्लोज कर दो, मैं आ रहा हूं आपके पास। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज।